हाई फ्रेंट्स आप मेरे लेटेस्ट अपडेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube.com slash hindi tech tutes टाइब करके यहाँ subscribe बटन प्रेस करेंगे अगर आप subscribe बटन प्रेस कर गेए तो हर दिन मैं जो कुछ भी latest update लाता हूँ ना वो सीधा आपके mail पर आ जाएंगे friends आज के इस वीडियो में देखिए मैं आपको एक app के बारा में दिखाता हूँ इस app के जरीए आप आसानी से आपके photo को edit कर सकते हो जो जो काम आप Photoshop में करते हो ना उसाब इस पर कर सकते हो उसके लिए आप देखिए यह photo editor आपको अपने play store से download कर लीजिए इसका icon देख लीजिए ठीके तो मैं यहां इसको open करता हूँ और यहां से एक photo चूस करता हो ठीके तो एक photo चूस करने के बाद देखिए यह जो photo है न यहाँ इसको choose करते ही यहाँ आ गया है न देखिए आपको इसका date यानि इसका width और height मैं date पर प्रेस करते हैं देखिए मैं इसका width बढ़ाना चाहता हूँ या देखिए यहाँ बाजू में क्या है tall है न इस tall को select करके मैं इसको tall भी करना चाहता हूँ तो tall कर सकता हूँ ठीक है और यह जो है न इसको undo symbol करते हैं undo कर सकते हैं ठीक है और इसको देखिए मैं undo प्रेस करता हूँ undo प्रेस करने के बाद right symbol प्रेस करते ही back चले आता है आने के बाद lighting है ना इस lighting का option इस्तमाल करके आप photo की देखिए brightness, contrast, colors यह सब वगरा वगरा सब बढ़ा सकते हो ठीक है तो देखिए आप यहां undo symbol इस्तमाल करके back भी आ सकते हो फिर मैं दुबारा से back आता है और filters देखते हो तो इसमें बहुत सारे filters आपको मिलते है जैसे देखिए आपको यह BW, shadow और इस तरह के देखिए बहुत सारे colors आपको यहां देखने के लिए मिलते है जैसे ठीक है Photoshop में मिलते है ना वो इसे ही undo प्रेस करते ही back आ जाता है ठीक है अगर देखिए हम लोग यहां यह reshape है ना reshape का इस्तमाल करके आप इसको enlarge प्रेस करके अगर इसकी नाक आपको छोटी लगती है तो उसको प्रेस करते हो ना इसको tap करते हो ना तो देखिए उसके नाक बड़ी होती जा रही है ठीक है अगर आप shrink लेते हो तो देखिए इसके नाक छोटी होती जाएगी मैं इसको tap करते रहता हूँ ठीक है undo भी कर सकते हो और right symbol प्रेस करके मैं back आता हूँ और यहां focus देखिए focus यानि आपको जो area चाहिए वही area को select कर लीजिए बाकी का पूरा blur हो जाएगा वो circle में या linear में देखिए linear लेने से सिर्फ इस तरह line जाई से दिखेगा अगर आप circle लेता हो तो circle लेज़ से दिखेगा और यहां right symbol प्रेस करिए देखिए आपको सिर्फ वही area दिख रहा है बाकी का पूरा blur हो चुका है ठीक है और देखिए आप इस पर जाते हो तो clone कर सकते हो clone यानि आप देखिए मैं clone पर प्रेस करता हूँ जो देखिए यहां my skin tone यहां जो skin tone है इसको select करके यही skin tone मुझको यहां इसके for example यह जो ऊपर है ना hair पर चाहिए तो hair पर select करके यहां यह right का symbol है इसको press करते हैं देखिए वहां stamp हो रहा है इस तरह ठीक है मैं जहां जहां इसको लेकर जाकर stamp करता हो ना वहां वहां आता जाएगा ठीक है इस तरह skin पर कुछ dark circles होते हैं तो इसका इसका इस्तमाल कर सकते हैं बाद में देखिए आपको यहां opacity size यह सब change करने के लिए मिलते है इसमें देखिए और आपको stickers भी मिलते है जैसे I love you cake इस तरह के कोई इसको छोड़ा बड़ा कड़के कहां भी रगा सकते हो ठीक है यहां right symbol प्रेस कर दीजे हो हाँ attach हो जाएगा text लिक सकते हो smooth कर सकते हो और देखिए आपको make up का जो options होते है न जाई से lipstick और देखिए eye shadow से सब भी लगा सकते हो इसको और इसमें बहुत अच्छा वाला option frames है ठीक है इस तरह का एक photo के साथ photo को frames भी लगा सकते हो आसानी के साथ ठीक है लगा कर right प्रेस कर दीजे हो आ जाएगा और crop भी कर सकते हो rotate भी कर सकते हो यह जो last का option है न यह red eye है red eye यानि हम लोग photo निकालते है तो like button प्रेस करिए Facebook के जरीए Twitter के जरीए Google प्रेस के जरीए इस वीडियो को शेर करिए subscribe button पर क्लिक करना मत भूलिए thank you